जय हिंद।
alirezaakbari के अनुसार उन्होंने 3500 घंटे से अधिक की यातना, मतिभ्रम पैदा करने वाले रसायनों और शारीरिक और मनोवैज्ञानिक दबाव की रणनीति का उपयोग करके मेरी इच्छा को नष्ट कर दिया। शारीरिक दबाव और मौत की धमकियों का उपयोग करके उन्होंने मुझे पागलपन के कगार पर पहुंचा दिया और मुझे मजबूर किया। अंतर्राष्ट्रीय चेतावनियों की अवहेलना में ईरानी अधिकारियों द्वारा पूर्व वरिष्ठ रक्षा मंत्रालय के अधिकारी और दोहरे ईरानी-ब्रिटिश नागरिक के समक्ष झूठी स्वीकारोक्ति करने के लिए 11 जनवरी को बीबीसी की फ़ारसी भाषा सेवा ने अकबरी के बयान का प्रसारण किया। पूर्व मंत्री ने क्लिप में ईरानी अधिकारियों द्वारा प्रताड़ित किए जाने का जिक्र किया था। वरिष्ठ सुरक्षा अधिकारी अली शमखानी के करीबी सहयोगी अकबरी का निष्पादन ईरानी धर्मतंत्र के भीतर चल रहे सत्ता संघर्ष की संभावना को बढ़ाता है, क्योंकि यह सितंबर में महसा अमिनी की हत्या के बाद विरोध को नियंत्रित करने की कोशिश करता है। लंदन, जिसने अमेरिका और अन्य देशों के साथ विरोध प्रदर्शनों पर ईरान पर प्रतिबंध लगा दिया है और वर्तमान में यूक्रेन पर हमला करने वाले बम ले जाने वाले ड्रोन के साथ रूस की आपूर्ति कर रहा है, ने तुरंत अकबरी के निष्पादन पर गुस्से में प्रतिक्रिया व्यक्त की। ब्रिटिश प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने इस अपराध को एक घिनौना और कायरतापूर्ण कृत्य बताया, जिसे एक बर्बर प्रशासन ने अपने ही लोगों के मानवाधिकारों के लिए कोई सम्मान नहीं किया। अकबरी को फांसी दिए जाने की सूचना ईरान की न्यायपालिका से संबद्ध मिजान समाचार एजेंसी ने बिना किसी टाइम स्टैम्प के दी थी। हालांकि ऐसी अफवाहें थी कि कुछ दिन पहले उन्हें मौत के घाट उतार दिया गया था। यहाँ वह सारी जानकारी है जिसकी आपको आवश्यकता है। बिना कोई सबूत पेश किए ईरान ने दावा किया है कि अकबरी ने ब्रिटेन की गुप्त खुफिया सेवा के बोलचाल के नाम एम आई छह के लिए एक स्रोत के रूप में काम किया। एक लंबे बयान में ईरान की अदालत ने आरोप लगाया कि खुफिया सेवा को जानकारी प्रदान करने के बदले में अकबरी ने लंदन में पर्याप्त मात्रा में धन, अपना ब्रिटिश पासपोर्ट और अन्य लाभ प्राप्त किए थे। हालांकि ईरान ने परंपरागत रूप से उन लोगों पर जासूसी करने का आरोप लगाया है जो विदेश यात्रा करते हैं या जासूसी के पश्चिम में संपर्क रखते हैं, अक्सर उन्हें बातचीत करने वाले चिप्स के रूप में उपयोग करते हैं। हालांकि एक निजी थिंक टैंक की देखरेख करने वाले अकबरी के बारे में कहा जाता है कि उसे 2019 में हिरासत में लिया गया था, उसके मामले की जानकारी हाल ही में सामने आई है। अकबरी को ईरानी राज्य टेलीविजन पर दिखाए गए एक भारी हेरफेर वाली फिल्म में दावों पर चर्चा करते देखा गया था। वीडियो पहले कथित स्वीकारोक्ति से मिलता जुलता है, जिसे आलोचकों ने जबरन स्वीकारोक्ति कहा है। ईरान ने यातना के आरोपों का जवाब नहीं दिया है। हालांकि ईरान को संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार निदेशक द्वारा प्रदर्शनों को कुचलने के लिए मौत की सजा को हथियार नहीं बनाने के लिए चेतावनी दी गई है। शीर्ष ईरानी निष्पादन।
दुनिया के शीर्ष जल्लादों में से एक ईरान है। हालांकि यह तत्काल ज्ञात नहीं था कि हाल ही में एक वरिष्ठ रक्षा अधिकारी को कब फांसी दी गई थी। सोवियत संघ के लिए जासूसी करने के आरोप में ईरान की नौसेना के प्रमुख एडमिनिस्ट्रेटर बहराम अफजाली और नौ अन्य सैन्य कर्मियों को उन्नीस सौ चौरासी में फांसी दे दी गई थी। ईरान में विरोध प्रदर्शन। सितंबर में नैतिकता पुलिस द्वारा कारावास के बाद 22 वर्षीय अमीनी की मौत के बाद से ईरानी शासन दावा करने की कोशिश कर रहा है, बिना सबूत प्रदान किए कि विदेशी राष्ट्रों ने इस्लामिक गणराज्य को जकड़ने वाली उथल-पुथल को रोक दिया है। प्रदर्शनकारियों के अनुसार अर्थव्यवस्था का पतन, सैन्यीकृत पुलिस बल और देश के शक्तिशाली इस्लामी पादरी उनके क्रोध के कारण है। ईरान कई वर्षों से अमेरिका और इजराइल के साथ एक गुप्त संघर्ष में लगा हुआ है, जिसकी विशेषता ईरान के विवादास्पद परमाणु कार्यक्रम के खिलाफ चुपके से हमले करना है। विदेशी खुफिया सेवाओं ने महत्वपूर्ण लाभ कमाया था, जैसा कि 2020 में ईरान के शीर्ष परमाणु वैज्ञानिक की हत्या से जाहिर होता है, जिसके लिए ईरान ने दावा किया था कि इसके लिए इजरायल जिम्मेदार था। संयुक्त राष्ट्र पर्यवेक्षकों के साथ मिलकर काम करते हुए अकबरी ने पहले ईरान और इराक के बीच उनके विनाशकारी आठ साल के युद्ध के बाद 1988 के संघर्ष विराम के कार्यान्वयन का निरीक्षण किया था। वह सुधारवादी राष्ट्रपति मोहम्मद खातमी के प्रशासन के दौरान शामखानी के उप रक्षा मंत्री थे, जिसने ईरानी लोकतंत्र में कट्टरपंथियों के बीच उनकी योग्यता के बारे में और सवाल उठाए। शामखानी वर्तमान में सर्वोच्च नेता अयातुल्ला अली खामेनेई के निर्देशन में ईरान की सर्वोच्च राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के सचिव के रूप में कार्यरत है, जो राष्ट्र की सुरक्षा के प्रभारी संगठन है। बीबीसी फारसी द्वारा चलाए गए एक ऑडियो संदेश में अकबरी ने कहा कि शामखानी ने उस पर इत्र की एक बोतल और एक शर्ट के बदले में उससे शीर्षगुप्त सामग्री चुराने का आरोप लगाया था। हालांकि शामखानी अभी भी अपनी स्थिति में प्रतीत होता है। उन्नीस सौ उनासी की क्रांति के बाद से इस्लामी गणराज्य के लिए सबसे बड़े खतरों में से एक सरकार विरोधी प्रदर्शन है, जो वर्तमान में ईरान को परेशान कर रहे हैं। ईरान में मानवाधिकार कार्यकर्ताओं का अनुमान है कि 520 प्रदर्शनकारी मारे गए हैं और 19,400 को हिरासत में लिया गया है। सुरक्षा कर्मियों पर हमले सहित विरोध प्रदर्शनों से संबंधित आरोपों के व्यापक रूप से आलोचनात्मक परीक्षणों में दोषी पाए जाने के बाद देश में चार लोगों को मौत के घाट उतार दिया गया।